डियर स्टूडेंट, आज हम लोग एक नए टॉपिक को शुरू करने जा रहे हैं और ये जो टॉपिक है हमारा, ये कॉमन सिलेबस है आपको electrical, Electronics और इंस्ट्रूमेंटेशन ब्रांच के लिए, ठीक है। ये सिलेबस जो होगा हमारा, मतलब ये पूरा कोर्स जो होगा हमारा, ठीक है, ये Full Course अपलोड किया जाएगा मेरे इस यूट्यूब चैनल के ऊपर। इस कोर्स में हम लोग जो है ना, जैसे पहले भी बाकी जैसे हमारा Digital Electronics का कोर्स चल रहा था, जैसे हमारा Control System का कोर्स चल रहा है, जैसे मेरा microprocessor चल रहा है, ठीक है, बेसिक electrical, तो वैसे मैं डिसाइड कर रहा हूँ कि इस कोर्स को भी मैं पूरा अपलोड करूँगा अपने इस यूट्यूब चैनल के ऊपर, ठीक है। तो आप लोग जो है ना इस कोर्स में देखोगे कि इस कोर्स का मेन मोटिव क्या है कि वो भी मैं बता दूं कि हम लोग जो है ना इसमें सबसे पहले थ्योरेटिकल पार्ट को डिस्कस करेंगे ही, उसके साथ साथ हम लोग जो है ना यहाँ पे कुछ न्यूमेरिकल्स या जो भी एग्जाम में पूछे गए सवाल है PREVIOUS YEAR में, वो सब भी डिस्कशन यहाँ पे हम लोग कंप्लीट करेंगे, ठीक है। और हमारा जो भी कोर्स होता है वो आपको पता है ना कि सर हमारा कोर्स एक बोल सकते हो कि कन्वेंशनल मेथड में जाता है, जैसे कि जो ESE का पैटर्न होता है जिसमें हम लोग क्या करते हैं कि थ्योरेटिकल के साथ साथ हम लोग कुछ न्यूमेरिकल्स को भी पढ़ते चलते हैं। Gate का अप्रोच कुछ और हो जाता है। Gate में हम लोग क्या करते हैं कि सिर्फ हम लोग जो है ना टाइप्स ऑफ प्रॉब्लम्स को सॉल्व करके भी पेपर दे सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन अगर आप कन्वेंशनल पेपर कोई देने जा रहे हो, जैसे सेमेस्टर ही दे रहे हो, तो आपको वहाँ पे कन्वेंशनल पेपर देना, तो आपको क्या करना होगा सर थ्योरेटिकल पार्ट पे भी आपको अच्छा पकड़ होना चाहिए, ठीक है। तो हम लोग बस इसी चीज़ को ध्यान में रख के ये कोर्स को डिज़ाइन किए कि आपका सेमेस्टर का भी जो है ना हो जाए, उसके साथ साथ आपका जो है कॉन्सेप्ट भी बिल्डअप कर जाए, ताकि आप कोई भी सवाल मिले उसमें कुछ सोच पाओ और अटेम्प्ट कर पाओ, ठीक है। हमारा जो आज का टॉपिक होगा वो है एनालॉग Electronics. हम लोग शुरू करने जा रहे हैं एनालॉग Electronics. ये बहुत इजी पेपर है, लेकिन थोड़ा सा ये इसका सिलेबस ज़्यादा है, क्लियर है आपको बहुत अच्छे तरीके से। इसमें मैं बेसिक Electronics का भी लगभग लगभग पार्ट कवर ही कर दूंगा, जो भी हमारा बेसिक Electronics का टॉपिक्स है वो भी कवर हो जाएंगे। तो आपको बस इत्मीनान से देखते रहना। थोड़ा क्या होगा कि सिलेबस हम लोग थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे तो वीडियो लेक्चर हमारे ज़्यादा हो सकते हैं, लेकिन आपको थ्योरेटिकल पार्ट के साथ साथ न्यूमेरिकल अप्रोच भी यहाँ पे क्लियर होते हुए चलेगा, ठीक है। तो आप इस इस कोर्स को, एनालॉग Electronics के कोर्स को आप लोग जो है सेमेस्टर पेपर के लिए देख सकते हो, ठीक है, Semester Exams के लिए देख सकते हो। कोई भी अगर एग्जाम देते हो, जैसे कि हमारा uppcl है, हमारा जो है ना pgcil के पेपर है, हमारा जो है बार्क है, हमारा जो है इसरो है, ssc je में भी बेसिक Electronics वाले पार्ट से पूछे जाते हैं, ठीक है।
डीएमआरसी है। अभी हाल फिलहाल में हमारा डी ट्रिपल एस पी का फॉर्म आया है, दिल्ली सब ऑर्डिनेंस बोर्ड का। राजस्थान का आता है फॉर्म, RSEB का फॉर्म आया था, फिर अभी rajasthan je में फॉर्म आया है, ठीक है। इन सब एग्जाम के लिए भी आप इस वीडियो लेक्चर को देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं, तो आप अगर ESE देना चाहते हो, इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन, IES देना चाहते हो तो देख सकते हो, ठीक है। Gate भी देना चाहते हो तो देख सकते हो। बस इसमें क्या है Gate वाले में कि आपको नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स जो है ना बढ़ाने पड़ेंगे। देखो Gate एक ही चीज़ खोजता है कि सर कितना आप प्रैक्टिस करके आए हो, बाकी मतलब नहीं है कि आप कितना पेपर के बारे में जानते हो, बस है कि types of problem, aptitude test है तो आपको जो है ना थोड़ा सा पेपर में अपने आप को डेवलप करना होता है कि सर हम लोग जो है ना बहुत अच्छे से इसको जानते हैं, ठीक है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। चलो, यानी कि आप किसी भी एग्जाम के लिए देख सकते हो। एक ओवरऑल क्या है ना कि मिक्स करके पढ़ाया जाएगा कि पूरा न्यूमेरिकल भी नहीं रहेगा, पूरा थ्योरेटिकल भी नहीं रहेगा, लेकिन हाँ मिक्स रहेगा कि आपका दोनों तीनों एग्जाम जो भी पेपर्स हैं सारे पेपर्स में ये कवर हो जाए। क्लियर है? इंपॉर्टेंट हो जाता है, बहुत अच्छा पेपर है ये और बहुत सारे लोग का छूटा हुआ रहता है, ये अच्छे से नहीं पढ़ पाते हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं कि सर हम लोग टॉपिक कवर कैसे करेंगे, हम लोग जो है ना कैसे इसको पढ़ना शुरू करेंगे और हम लोग क्या क्या टॉपिक कवर करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखो इसमें हम लोग पढ़ेंगे, सबसे पहले पढ़ेंगे हम लोग सेमीकंडक्टर फिजिक्स के बारे में। थोड़ा सा सेमीकंडक्टर फिजिक्स के बारे में तो पढ़ना बनता है ना, क्योंकि सेमीकंडक्टर फिजिक्स से ना आपको बेसिक आइडिया मिलेगा सर, बहुत सारे लोगों का पढ़ा हुआ है, ठीक है। चलो उसके बाद पढ़ेंगे सर हम लोग डायोड सर्किट के बारे में। डायोड सर्किट जो है ना इंपॉर्टेंट है, और डायरेक्ट हम लोग डायोड सर्किट पर नहीं आएंगे, पहले सेमीकंडक्टर फिजिक्स पढ़ने के बाद हम लोग कहाँ पे आएंगे सर, डायोड सर्किट की तरफ हम लोग मूव करेंगे, ठीक है। चलिए डायोड सर्किट में जितने भी पॉइंट्स हैं, क्लिपर, क्लैम्पर, जितने भी टॉपिक्स हैं सारे कवर किए जाएंगे, उसके लिए कोई परेशानी की बात नहीं है, ठीक है। अब हम लोग पढ़ते हैं बाईपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर, बीजेटी को पढ़ेंगे हम लोग सर। बीजेटी, बीजेटी के अंदर हम लोग पढ़ेंगे सर बायसिंग के बारे में, ठीक है। बीजेटी के अंदर पढ़ेंगे हम लोग सर बायसिंग के बारे में। उसके बाद से पढ़ेंगे सर हम लोग एम्पलीफायर के बारे में। उसके बाद से हम लोग पढ़ेंगे सर फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स, ठीक है। चलो नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे हम लोग सर जेफेट के बारे में, ठीक है। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे मॉस्फेट के बारे में। देखो मैं एक यहाँ पे ओवरऑल आइडिया दे रहा हूँ कि हम लोग को पढ़ना क्या क्या है। टॉपिक वाइज हम लोग जो है ना पढ़ना शुरू करेंगे तब आपको डिटेल में दिखेगा कि सर हम लोग कौन कौन से टॉपिक कवर करने वाले हैं। फिर हम लोग पढ़ेंगे sir op amp and application, op amp and application, ठीक है। फिर पढ़ेंगे सर हम लोग फीडबैक एम्पलीफायर, फीडबैक एम्पलीफायर, ठीक है, उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे ओसिलेटर एंड टाइमर्स, ये भी इंपॉर्टेंट है ना, oscillators and triple five timer, ठीक है। लास्ट में पढ़ेंगे हम लोग पावर एम्पलीफायर के बारे में। इतने टॉपिक्स हम लोग जो है ना कवर करेंगे सर, एक एक करके हम लोग पढ़ना शुरू करेंगे सेमीकंडक्टर फिजिक्स से। आपको कोई भी असुविधा नहीं होगी, बस क्या है ना कि थोड़ा टाइम टेकन हो सकता है कि हाँ सर टाइम थोड़ा ज़्यादा लग रहा है, ठीक है। हम लोग पावर सेमीकंडक्टर से पढ़ना शुरू करेंगे। आप लोग बस इस वीडियो लेक्चर को देखिए और हम लोग कल से जो है ना अपना कोर्स इन डिटेल शुरू करने जा रहे हैं सेमीकंडक्टर फिजिक्स के साथ, ठीक है। सेमीकंडक्टर फिजिक्स से हम लोग पढ़ेंगे, बहुत ही बेसिक से सेमीकंडक्टर के बारे में, मटेरियल के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद हमारा कैसे एनर्जी बैंड गैप, जो कुछ भी है पूरा डिटेल में पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। उसके बाद हम लोग डायोड सर्किट के बारे में पढ़ेंगे। पहले हम लोग फाउंडेशन तैयार करेंगे सेमीकंडक्टर फिजिक्स पढ़ के, उसके बाद हम लोग diode circuit, BJT, JFET, MOSFET, op amp, feedback amplifier, oscillator, power amplifier, इन सब टॉपिक्स को कवर करेंगे। क्लियर है? तो आप लोग देखोगे एंड तक, और जो भी हमारा जितने भी सारे एग्जाम है ना सारे में ये आपको जरूरत पड़ने वाली है। Semester Exams में तो बहुत इंपॉर्टेंट है, Semester Exams में तो पूछा ही जाता है। अभी बहुत सारे Semester Exams में के सिलेबस में भी है ये, तो आप लोग Semester Exams के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इस वीडियो को देख सकते हो। Semester Exams में भी इस वीडियो को देखने से आपको फायदा नजर आएगा, ठीक है। चलो, तो आप लोग जैसे जैसे ही आप लोग जो है ना Microprocessor Control System और हमारे Digital Electronics को जैसे सपोर्ट कर रहे हो, इसको भी सपोर्ट करिए और शेयर कीजिए। जो भी आपके फ्रेंड्स हैं उनको बताइए। पूरे कोर्स जो है ना पूरे डिटेल में कोर्स अपलोड होंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। Digital Electronics का प्ले, प्ले, प्लेलिस्ट देख सकते हो, Control System का देख सकते हो, microprocessor का भी हमारा ऑलरेडी अवेलेबल है उसको देख सकते हो, ठीक है। अब हम लोग एनालॉग Electronics भी शुरू करने जा रहे हैं, ठीक है। अगर आपको कोई जो है ना वन डे एग्जाम देना है तो आप ऑब्जेक्टिव सीरीज की बात करते हो, उसका भी हम लोगों के यूट्यूब चैनल के ऊपर अपलोड किया गया है। पावर सिस्टम का अपलोड किया गया है, electrical मशीन का है, ठीक है। उसके बाद से आपको बेसिक electrical का है, ठीक है। इन सारे टॉपिक्स का जो है ना Digital Electronics का जो है ना Gate का PREVIOUS YEAR अपलोड किया गया, तो ये सब आप लोग देख सकते हो, ठीक है। ये सब देखो, आप लोग शेयर करो। तो हम लोग जो है ना नेक्स्ट क्लास से हम लोग एनालॉग Electronics शुरू करने जा रहे हैं, तो आप लोग एक बार सपोर्ट करोगे और इस वीडियो को देखने के बाद से बताओगे कि हाँ सर जो मैं एनालॉग Electronics शुरू करने जा रहा हूँ ये हम मेरे को कंटिन्यू करना चाहिए नहीं करना चाहिए, ठीक है। अगर आप लोग का डिमांड होगा तो मैं इसको जरूर ही कंटिन्यू करूँगा आगे। और मैं ये भी सोचा हूँ कि मैं कुछ दिनों के बाद बेसिक electrical यानी कि इलेक्ट्रिक सर्किट थ्योरी को मैं कवर कराऊंगा, ठीक है, अपने इस यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो आप लोग जो है ना कमेंट करके ये बताओगे कि सर हाँ सर जो एनालॉग का कोर्स है वो सही है। तो मैं जो है ना सोचा हूँ कि आप लोगों के लिए एक तरफ एनालॉग Electronics और एक तरफ जो है ना हम लोग सर्किट थ्योरी हम लोग शुरू करेंगे, ठीक है, जैसे हमारा बाकी कोर्स कंप्लीट होगा। तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताओगे कि सर एनालॉग Electronics आप लोग पढ़ना चाहते हो या नहीं, आपको ज़रूरत है कि नहीं इसको, ठीक है। चलिए, thank you.